अब हम डिस्कस करते हैं सेक्शन तीन सौ चार बी जो कि डील करता है dowry death से। देखिए यहाँ वो सेक्शन तीन सौ चार में कहते हैं कि अगर किसी वुमेन की अननेचुरल तरीके से डेथ कोज हो गई, ये डेथ उसकी शादी के सात साल के अंदर कोज हुई है और जैसे ही उसकी डेथ हुई थी उससे पहले उसके साथ हरासमेंट या क्रुएलिटी की गई थी और साथ ही ये जो हरासमेंट या क्रुएलिटी की गई थी ये डिमांड फॉर डाउरी के लिए की गई थी, तो ये डीम किया जाएगा कि उस हस्बैंड या उसके रिलेटिव ने ही उस वुमेन की डेथ कोज करी है। अब बात आती है कि अगर किसी पर्सन ने, हस्बैंड ने या उसके रिलेटिव ने उस वुमेन की डेथ कोज कर दी तो यहाँ सेक्शन तीन सौ चार इंसर्ट करने की क्या ज़रूरत थी, उन पे तीन सौ दो का भी तो चार्ज लगाया जा सकता, मतलब मतलब उनके ऊपर मर्डर का भी तो चार्ज लगाया जा सकता था। देखिए जो मर्डर तीन सौ दो है वो एक इंडिपेंडेंट ऑफेंस है, वो लीगल फिक्शन से क्रिएट नहीं हो सकता कि इसने करी है या इसके रिलेटिव्स ने करी है। वहाँ सेक्शन तीन सौ दो में फिक्स है कि किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने ही इस पर्सन की डेथ कोज करी है। यहाँ सेक्शन तीन सौ चार में हम लीगल फिक्शन क्रिएट कर सकते हैं कि अगर वुमेन की डेथ अननेचुरल है, सात साल के अंदर है और उसकी डेथ से पहले उसके साथ क्रुएलिटी की गई थी, तो यहाँ को डीम कर सकती है कि वो डेथ उसके हस्बैंड या उसके रिलेटिव ने ही करी होगी। पर सेक्शन तीन सौ दो में इस तरह की कोई लीगल फिक्शन हम क्रिएट नहीं कर सकते, क्योंकि तीन सौ दो में अब अगर केस फाइल होता है तो प्रोसिक्यूशन को कोर्ट में ये प्रूव करना होगा कि एक पर्टिकुलर पर्सन ने ही उसकी डेथ कोज करी है। पर यहाँ सेक्शन तीन सौ चार में इस तरह को पर्टिकुलर पर्सन प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोर्ट यहाँ पे लीगल फिक्शन अपने आप क्रिएट कर लेगी। प्रोसिक्यूशन को सिर्फ तीन चीज़ें प्रूव करनी है कि अननेचुरल डेथ है, सात साल के अंदर है और उसकी डेथ से पहले उसके साथ क्रुएलिटी की गई थी। इतना प्रूव करने पर ही कोर्ट अपने आप ही लीगल फिक्शन क्रिएट कर लेगी कि ये डेथ उसके हस्बैंड या उसके रिलेटिव्स ने ही करी होगी। सेक्शन तीन सौ चार जो है वो एक स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी क्रिएट करता है। अब जब भी किसी पर्सन के ऊपर, हस्बैंड या उसके रिलेटिव के ऊपर अगर तीन सौ चार बी का चार्ज लगेगा तो साथ ही तीन सौ चार बी के साथ चार सौ अट्ठानवे ए का चार्ज लगेगा, क्योंकि dowry death तभी प्रूव होगी जब प्रोसिक्यूशन क्रुएलिटी को प्रूव कर देगा और क्रुएलिटी दी गई है सेक्शन चार सौ अट्ठानवे ए में। और साथ ही अगर प्रोसिक्यूशन को ये पता है कि ये पर्टिकुलर डेथ किस पर्सन ने कोज करी है, अगर उसको इस तरह से किसी पर्टिकुलर पर्सन का पता है तो यहाँ dowry death चार सौ अट्ठानवे ए और साथ में तीन सौ दो का चार्ज भी लग सकता है। अगर उसको ये चीज़ पता है कि किसी पर्टिकुलर पर्सन ने ही ये डेथ कोज करी है तो यहाँ पे प्रोसिक्यूशन को फिर सेक्शन तीन सौ का जो एक्टस रियस और मेंसरिया है वो कोर्ट में प्रूव करना होगा। अगर ये तीन सौ दो का चार्ज लगने के बाद प्रोसिक्यूशन तीन सौ दो के और प्रोसिक्यूशन सेक्शन तीन सौ यानी मर्डर के असेंशियल्स को पूरा नहीं कर पाता, एक्टस रियस और मेंसरिया को कोर्ट में प्रूव नहीं कर पाता, तो तीन सौ चार के तो तीन सौ चार बी के अकॉर्डिंग अगर वो ये तीन चीज़ें कोर्ट में प्रूव कर देता है तो कोर्ट अब लीगल फिक्शन क्रिएट कर लेगी हस्बैंड और उसके रिलेटिव्स के अगेंस्ट। अब बर्डन ऑफ प्रूफ आ जाएगा हस्बैंड और उसके रिलेटिव के ऊपर, क्योंकि सेक्शन तीन सौ चार की जो प्रेजम्पशन है वो रिबटेबल प्रेजम्पशन है। कोर्ट ने तो प्रेज्यूम कर लिया, अब हस्बैंड और रिलेटिव्स को प्रूव करना है कि हमने ये डेथ कोज नहीं करी है। इसके बाद ये थर्ड लाइन में लिखते हैं, soon before her death she was subjected to cruelty or harassment by her husband or any relative of her husband. देखिए यहाँ जो बात ध्यान रखनी है वो वर्ड लिखते हैं सून बिफोर हर डेथ, मतलब जो मरी मरने के एकदम पहले उसके साथ क्रुएलिटी हुई हो। अब कोर्ट को सून बिफोर हर डेथ जो वर्ड लिखा होगा इसके लिए देखना होगा कि वो जो क्रुएलिटी अगर छः महीने पहले या एक साल पहले पहले भी हुई है तो उसका इफेक्ट उस वुमेन के माइंड पर कितना था। कोर्ट को ये चीज़ चेक करनी होगी। कोर्ट क्रुएलिटी की डिग्री देखेगी किस तरह से उसको परेशान या हैरेस किया जाता था। और यहाँ जो section three zero four B है इसे हम पढ़ेंगे इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शन एक एक तीन बी के साथ, जहाँ उन्होंने बात करी है कि जब भी dowry death कोज होगी तो कोर्ट शैल प्रिज्यूम करेगी, मतलब कोर्ट बाउंड है प्रिज्यूम करने के लिए कि कोर्ट ये प्रिज्यूम कर लेगी कि अगर ये तीन एलिमेंट पूरे हो गए तो वो डेथ उस हस्बैंड या उस रिलेटिव ने ही कोज करी है। क्योंकि यहाँ वर्ड शैल प्रिज्यूम लिखा है, मतलब ये रिबटेबल प्रिजम्पशन है, अपोजिट पार्टी यानी वो हस्बैंड और रिलेटिव इस बात को रिबट कर सकते हैं। उसके बाद ये तीन सौ चार बी के सेकंड क्लोज में कहते हैं कि अगर किसी पर्सन ने dowry death कोज करी है तो, तो वो पर्सन लायबल होगा सेवन इयर्स तक की इम्प्रिजमेंट से लेकर लाइफ इम्प्रिजमेंट तक की सेंटेंस के लिए। अब बात आती है कि क्या किसी पर्सन ने किसी वुमेन के साथ शादी करी, जो शादी करी वो वॉइड थी, तो क्या अगर वो अब उस वुमेन की डेथ कोज कर देता है और ये डेथ dowry death है तो क्या वो पर्सन हस्बैंड लायबल होगा तीन सौ चार बी के लिए, क्योंकि उसकी मैरिज जो थी वो वॉइड थी। तो ये एक केस था Reema Agarwal versus Anupam and others two thousand four Supreme Court. इसमें क्या था, हस्बैंड ऑलरेडी मैरिड था, उसने दूसरी शादी करी। जब एक हस्बैंड ऑलरेडी मैरिड है तो वो दोबारा शादी नहीं कर सकता जब तक कि अपनी वो पहले वाली वाइफ को डाइवोर्स नहीं दे देता। उसने अपनी पहले वाली वाइफ को बिना डाइवोर्स दिए दूसरी वाइफ से शादी करता है, दूसरी वाइफ के साथ अब वो क्रुएलिटी करता है, उसके साथ हैरेसमेंट करता है और इसी क्रुएलिटी के चलते उस वुमन की डेथ हो जाती है। तो क्या यहाँ हस्बैंड के ऊपर तीन सौ चार बी का चार्ज लग सकता है? तो कोर्ट ने इस केस में हेल्ड किया कि अगर हम किसी पर्सन के ऊपर सिर्फ इस बेसिस पे कि उसकी मैरिज वॉइड थी तीन सौ चार बी यानी dowry death का अगर हम उसके ऊपर चार्ज नहीं लगाते तो यहाँ तीन सौ चार बी की जो पॉलिसी है वो वायलेट होगी। इसका मकसद क्या है तीन सौ चार बी का, एक वुमेन को प्रोटेक्ट करना कि उसके साथ dowry death कोज ना हो। अब भले ही चाहे वो मैरिज जो थी वो वाइड थी, अगर उस पर्सन ने उस वुमेन की डेथ कोज करी है क्रुएलिटी को लेकर और साथ में जो डेथ कोज करी वो डाउरी डिमांड को लेकर करी है, तो वो पर्सन लायबल होगा section तीन सौ चार बी में dowry death के लिए।